हम ना अपने चैनल पे सब टाइप के Laptop रिव्यू करते रहते हैं, जैसे गेमिंग Laptops तो बहुत ज्यादा, लेकिन थिन एंड लाइट कैटेगरी में ना एक बिजनेस वाले Laptops भी आते हैं, जैसे Lenovo की ThinkPad series हो गई। ये वाली जो सीरीज है ना वर्किंग प्रोफेशनल कॉर्पोरेट्स वगैरह को टारगेट करती है और उनके यूज केस के हिसाब से वैसे ही फीचर्स के साथ भी आते हैं, जैसे इसके अंदर डेडिकेटेड चिप होती है फॉर सिक्योरिटी एंड मैनेजेबिलिटी और भी बहुत सारी चीजें सारी डिटेल में कवर करेंगे। एंड ये AMD वाला वेरिएंट है हमारे पास, AMD Ryzen 7000 series का सीपीयू इसके अंदर। एंड ये Laptop AI रेडी है because NPU के साथ ही आता है, प्रो सीरीज का प्रोसेसर है और क्या क्या फायदे मिलेंगे उससे, क्या कुछ होगा, सब कुछ कवर करेंगे। डब्बा रहने देते हैं, डब्बे के अंदर हमारे को एक Laptop मिल जाएगा कुछ ऐसा, और साथ में 65 वॉट का टाइप सी चार्जर हमारे को मिलता है। तो इस चार्जर के थ्रू अपना Laptop चार्ज करो, अपना फोन चार्ज करो, दोनों काम करवा देगा। एंड अगर भाई स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बिल्ड से, ThinkPad series की जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो एकदम ऑसम लेवल की सॉलिड है। यहाँ पे Laptop है तो पूरा पॉलीकार्बोनेट बिल्ड में, लेकिन जो प्लास्टिक की क्वालिटी है, जैसे आप यहाँ पे टॉप लिड फ्लेक्स देख लो ना के बराबर है, यहाँ पे हमारा जो Keyboard फ्लेक्स है वो हमारे को ना के बराबर मिलता है, और थोड़ा ना ग्रिपी टाइप का टेक्सचर हमारे को इस Laptop के ऊपर मिलता है, तो पकड़ने में जो फील आती है, आई Laptop को पकड़ने में जो फील आती है वो काफी बढ़िया आती है। ऊपर यहाँ पे हमारे को ThinkPad का लोगो मिल जाएगा, जिसके ऊपर रेड कलर का जो साइन है ना, ये हमारी एलईडी लाइट है जो जलती है, लाइक आपका Laptop स्लीप मोड वगैरह पे होगा तो ये ब्लिंक करती है। और नीचे Lenovo की ब्रांडिंग है। एक हाथ से लीड इस Laptop के हम ओपन करके देख रहे थे, वेट डिस्ट्रीब्यूशन ठीक है, आप ओपन कर सकते हो। और यहाँ पे भी अंदर ThinkPad की ब्रांडिंग मिल जाएगी। और उसके अलावा पीछे से हमारे को कुछ इस तरीके से एयर इनटेक के वेंट्स वगैरह मिल जाते हैं। एंड जो Laptop का वेट है वो सिर्फ और सिर्फ 1.4 केजीज है, तो जिस टाइप के यूजर्स को टारगेट करता है, ट्रैवल वगैरह करता है, बैग में लेके घूमना, कंधों पर जोर नहीं आएगा। अगर चार्जर को भी इंक्लूड कर ले तो तब भी 1.8 केजीज के आसपास जाता है, अंडर 2 केजीज रहता है, लाइट वेट है हिसाब किताब। और ये Laptop हमारा मिलिट्री स्टैंडर्ड सर्टिफाइड है, तो भाई गर्मी सर्दी धूप आंधी तूफान जैसे टेम्परेचर में यूज करो ये आपको धोखा नहीं देगा। वैसे करोगे <laughs> मुझे बताना कमेंट करके। And now talking about the तकनीकी बातचीत, यहाँ पे AMD Ryzen 7 Pro 7840U processor मिलता है, जो हमारा 8 कोर 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। 16 GB LPDDR5X RAM वाला वेरिएंट है हमारे पास, 6400 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली रैम है। एंड ये ऑन बोर्ड सोल्डर्ड रैम है, यहाँ पे आप अपग्रेड वगैरह नहीं कर सकते। वैसे अपग्रेड का एक सीन है, अभी आपको आगे बताता हूँ। उसके अलावा 512 GB की Gen 4 SSD वाला वेरिएंट है हमारे पास। एंड यहाँ पे जो रीड एंड राइट स्पीड है वो भी हमारे को प्रॉपर यहाँ पे Gen 4 वाली मिलती है। एंड एक ही स्लॉट है, तो अगर आप अपग्रेड करोगे फ्यूचर में तो आप उसी स्लॉट में रिमूव करके दूसरी लगानी पड़ेगी। एंड अप टू 2 TB यहाँ पे हो जाना चाहिए अपग्रेड। और AMD Radeon 780M on board graphics हमारे को इसके अंदर मिलता है। एंड AMD के ऑन बोर्ड ग्राफिक्स कैसे परफॉर्म करते हैं उसका भी मतलब थोड़ा गेमिंग में टच लेंगे। और कनेक्टिविटी के मामले में WiFi 6E and Bluetooth version 5.3, Windows 11 Pro आप इसके अंदर Laptop में ले सकते हो। ले सकते हो कि बोल रहा हूँ उसका एक रीजन है, यहाँ पे आप पूरा का पूरा Laptop कस्टमाइज कर सकते हो Lenovo की ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे MS Office की बात होगी, हमारे वाले वेरिएंट में MS Office नहीं है, लेकिन एक रुपए में आप ऐड कर पाओगे। अगर आप Lenovo की वेबसाइट पे जाते हो और बिल्ड your PC वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हो, यहाँ पे सबसे पहले आपको प्रोसेसर की चॉइस मिलती है, जिसमें Ryzen 5 Pro series और Ryzen 7 Pro series हमारे को मिलती है। ऑपरेटिंग सिस्टम आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो, जिसके अंदर विंडोज के भी चार ऑप्शन है, उबुंटू का भी ऑप्शन मिलता है, और नो ऑपरेटिंग सिस्टम हो वो भी सेलेक्ट कर सकते हो। ये उन लोगों के लिए भाई जो बल्क में ऑर्डर कर रहे हैं, 50 Laptop 100 Laptop अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, और वो ऑपरेटिंग सिस्टम में पैसे बचाना चाहते हैं। एंड उसके अलावा रैम के ऑप्शन मिलते हैं सिक्सटीन जीबी या thirty two GB, S S D आपको मिलती है अप टू टू टीबी तक आप सेलेक्ट कर सकते हो इसके अंदर, starting from two fifty six GB. And display में भी दुनिया भर के ऑप्शन है, जिसमें डिफरेंट कलर गैमेट वगैरह हमारे को मिलता है, डिफरेंट ब्राइटनेस मिलती है। उसके अलावा कैमरा के भी ऑप्शन है, and integrated mobile broadband, ethernet, यहाँ पे एनएफसी आपको चाहिए हो, फिंगरप्रिंट चाहिए नहीं चाहिए, Keyboard कैसा चाहिए, ईथरनेट डोंगल या USB C to R J forty five. इसके अलावा स्मार्ट कार्ड रीडर जो इलेवन हंड्रेड में आप ऐड कर सकते हो, यहाँ पे स्मार्ट कार्ड रीडर का स्लॉट मिलता है। हमारे वाले Laptop में बंद है ये, ये बेसिकली बिजनेस वालों को टारगेट करता है। Ports वाले सेक्शन में बताता हूँ मैं इसके बारे में। उसके अलावा Battery में भी ऑप्शन है, पावर कॉर्ड में भी ऑप्शन है, एंड यहाँ पे भाई दुनिया भर की customization कर सकते हो। एंड प्राइसिंग भी बहुत ज्यादा वेरी करती है बहुत सारी चीजों पे, तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट कर लेना। ये जो Laptop हमारा Ryzen AI वाला Laptop है। अब ये जो Ryzen AI है ये वर्ल्ड्स फर्स्ट डेडिकेटेड इंजन वाला सीपीयू है जो x eighty six CPU पर काम करता है। एंड जिसके सीपीयू की पावर है वो अप टू थर्टी टू टॉप्स आपको मिलेगी, जो एआई टास्क को नापने के लिए काम आती है। एंड अगर एनपीयू की पावर की बात करते हैं तो अप टू टेन टॉप्स हमारे को मिलती है, ट्रिलियन ऑपरेशन पर सेकंड, मैंने आपको बता रखा है पहले वाली वीडियोस में। और Ryzen AI ना डिस्ट्रीब्यूट कर देता है काफी इंटेलिजेंटली टास्क को सीपीयू और जीपीयू के बीच में। बाकी उसका खुद का भी रोल काफी होता है एआई वाले टास्क को काफी एफिशिएंटली और काफी सही तरीके से करने में। प्लस ये एक्सडीएनए आर्किटेक्चर बेस्ड है, तो आपके जो एआई वाले टास्क की एफिशिएंसी होगी वो काफी बेटर होगी। जैसे आप फोटोशॉप में न्यूरल फिल्टर्स वगैरह यूज करते हो, जिसमें स्मार्ट पोर्ट्रेट, सुपर जूम वगैरह हमारे को मिलता है। इवन प्रीमियर प्रो में भी हमारे को एआई फीचर्स मिलते हैं, जैसे ऑटो रिफ्रेम हो गया, जैसे कैप्शनिंग वगैरह हो गया। लाइट रूम आप चलाते हो जिसमें कंटेंट अवेयर हम यूज करते हैं। इवन विंडोज के स्टूडियो इफेक्ट्स जिसमें बैकग्राउंड में ब्लर वगैरह ऐड करना होता है। इन सब एप्लीकेशंस के अंदर हमारा एआई आ चुका है और उसको एफिशिएंटली काम करने में हमारा एनपीयू काफी काम में आता है, तो इसलिए ये एआई वाला Laptop है। Professional, business, AI, full workload में कोई दिक्कत नहीं। और ये सीपीयू हमारा फोर नैनोमीटर बेस्ड सीपीयू है, तो बेटर Battery लाइफ मिलती है। एंड बेटर Battery लाइफ में एनपीयू का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि वो हमारे सीपीयू और जीपीयू को रिसोर्स फ्री रखता है, जिसकी वजह से हमारा डिवाइस और एफिशिएंसी के साथ काम करता है। अब ये जो प्रो लगा है ना सीपीयू के साथ, अब इसके अंदर आते हैं मेनली प्रो वाले फीचर्स। जैसे हमारे को प्रो सिक्योरिटी एंड मैनेजेबिलिटी के फीचर मिलते हैं। अब एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये Laptop यूज हो रहा है और ये सिर्फ एक ही Laptop नहीं है, मल्टीपल डिवाइसेस है, तो हम बल्क में उनको मैनेज कर सकते हैं, जिससे हमारे अपडेट्स, पैचेस, कोई डिवाइस को मैनेज करना हो, बायोस अपडेट वगैरह हो, वो सारा बिजनेस लैपटॉप्स में कर पाएंगे। एंड बात करते हैं अगर सिक्योरिटी की, तो डेडिकेटेड चिप इन Laptop के अंदर हमारे को मिलती है, जिसका नाम है एएमडी मेमोरी गार्ड, जो हमारे सेंसिटिव डेटा को सिक्योर रखती है। और हमारा डेटा भाई कितना ज्यादा जरूरी है, एक ऑर्गेनाइजेशन का डेटा तो और भी ज्यादा जरूरी है, तो वो हार्डवेयर लेवल की आपको सिक्योरिटी मिलेगी इसके अंदर। उसके अलावा कोई मालवेयर्स वगैरह हो गए, मैलिशियस अटैक्स वगैरह हो गए, उससे भी आपको बचा लेगी। और सिर्फ सॉफ्टवेयर लेवल पे ही नहीं, इवन बायोस लेवल तक पे भी आपको बचाती है। तो ये तो होगी प्रो सीरीज की बातचीत की आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये Laptop क्यों इतना स्पेशल है, क्या इसमें डिफरेंट है। एंड अगर बात करते हैं Performance की, तो सबसे पहले बेंचमार्क के नंबर्स आप देख लो। सबसे पहले Cinebench R twenty three by multi core में इलेवन थाउजेंड प्लस स्कोर है इसका, sixteen fifty nine single core score है। और ये नंबर्स आप देखो ना, एक you series के प्रोसेसर से निकल के आ रहे हैं, जो कि बहुत बड़ी चीज है। उसके अलावा सिनेबेंच ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के स्कोर्स आप देख सकते हो। Then Geekbench six के नंबर्स देखो, ओपन सीएल भी निकाला था मैंने, जिसका स्कोर ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास निकल गया। ये जीपीयू वाला Laptop नहीं है, आई जीपीयू का स्कोर अच्छा खासा है। वैसे आई जीपीयू की Performance दिखाता हूँ अभी आपको, जो आप वेट कर रहे हो। एंड then हमारा पीसी मार्क टेन सिक्सटी एट हंड्रेड के आसपास स्कोर। तो अगर आपको रियल लाइफ यूज के सिनेरियो बताऊं इस Laptop का, भाई मल्टीटास्किंग आपको करनी हो किसी भी लेवल की, भाई अंधाधुन आप ऐप्स खोल लो, अंधाधुन एक ब्राउजर के अंदर टैब्स खोल लो, ये Laptop कहता है भैया हमें कोई दिक्कत नहीं, हम पूरा चलवा देंगे। बाकी हम इसके अंदर फोटोशॉप यूज करके देख रहे थे, फोटोशॉप इलस्ट्रेटर के अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। एंड मैं फोटोशॉप की बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इसकी Display काफी अच्छी है। Display के बारे में भी आगे बात करते हैं। एंड उसके अलावा अगर हमारे को एडिटिंग वगैरह भी करनी है ना, तो ये भी टेन एटी लेवल की एडिटिंग आराम से हैंडल कर जाता है। थोड़े बहुत लैग्स वगैरह मिलते हैं, ऑब्वियसली you series का प्रोसेसर है एंड थोड़ा थिन एंड लाइट Laptop है, बट यस रील्स वगैरह एडिट करनी हो या नॉर्मल प्रोजेक्ट्स वगैरह करने हो, ये Laptop आराम से हैंडल कर जाता है। काफी पावरफुल सीपीयू लगा रखा है इसके अंदर, बट डेफिनेटली एक्सपोर्टिंग में टाइम लगेगा क्योंकि इसके अंदर हमारे को इंटीग्रेटेड जीपीयू मिलता है। तो एक वर्किंग प्रोफेशनल के साथ साथ अगर थोड़ी बहुत कंटेंट वाला काम भी कोई बंदा करता है तो वो इस Laptop पे हो जाएगा। एंड आईजीपीयू की Performance की बात कर रहा था तो Game Test हमने इसके अंदर रहे, ऑब्वियसली बिजनेस Laptop है तो इतना गेमर्स को टारगेट नहीं करता ना लोग, लेकिन बाय चांस किसी का मन बन जाए तो, तो पता होना चाहिए ना कहां स्टैंड करता है। और यहाँ पे हमने सबसे पहले वैलोरेंट टेस्ट करके देखा, लो सेटिंग्स पे टेस्ट कर रहे थे because यहाँ पे आईजीपीयू वाला Laptop है एंड यहाँ पे हमारे को आराम से 140 150 एवरेज एफपीएस मिल रहे थे एंड यहाँ पे ज्यादा एफपीएस मिल रहे हैं Laptop की स्क्रीन पे ही, Laptop की स्क्रीन 60 हर्ट्ज वाली है, तो अगर आप एक्सटर्नल मॉनिटर लगाओगे ना उस पर आप अच्छे फ्रेम रेट का फायदा निकाल सकते हो। फिर हम जीटीए 5 टेस्ट करके देख रहे थे, यहाँ पे रेजोल्यूशन हमने 720p रखा था और नॉर्मल सेटिंग्स पे टेस्ट कर रहे थे क्योंकि वही जैसी Laptop की पावर है उस हिसाब से टेस्ट करना था एंड तब भी 80 90 एफपीएस निकाल के देगा, यानी कि आप हाई सेटिंग्स पे भी खेल सकते हो, 720 की जगह 1080p भी कर सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन you किस टाइप के आप यूजर हो। फिर मैंने सोचा गेमिंग में थोड़ा आगे बढ़ा जाए, 1200p यहाँ पे रेजोल्यूशन रखा था लेकिन लोएस्ट पॉसिबल सेटिंग्स कर दी थी RDR2 के अंदर और यहाँ पे एफएसआर का सपोर्ट हमारे को मिलता है तो उसको रखा था हमने क्वालिटी पे। और भाई यहाँ पे लोएस्ट पॉसिबल सेटिंग्स पे एफएसआर लगा के 40 45 एफपीएस मिल रहे थे 1200p पे जो नेटिव रेजोल्यूशन है। इसके अंदर भी अगर आप 720p करोगे तो आराम से 50 60 एफपीएस निकाल पाओगे। इसका प्रोसेसर कितना पावरफुल है, इसका आईजीपीयू कितना पावरफुल है, 20 25 वॉट में ऐसी Performance निकाल के दे रहा है। और जैसे कि 14 इंच का Laptop है, 60% Keyboard के साथ आता है और भाई जो Keyboard की टाइपिंग फील इतनी जबरदस्त है ना, जैसे Lenovo Legion series है ना, लीजन सीरीज वाली सेम फील इसका Keyboard हमारे को देता है और काफी अच्छा खासा टैक्टाइल फीडबैक हमारे को मिलता है। और ऊपर हमारे को फंक्शन की सारी मिल जाती है डेडिकेटेड, जैसे वॉल्यूम हो गई, ब्राइटनेस हो गई, फ्लाइट मोड, कॉलिंग वगैरह, जो प्रोफेशनल्स को टारगेट करने वाले शॉर्टकट्स हैं वो ऑन the go आपको Keyboard के ऊपर मिलते हैं। एंड इसके अंदर जो पावर बटन है हमारा वो फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है, आराम से लगाओ भाई उंगली, एकदम स्कैन होकर लॉग इन हो जाता है, बहुत फास्ट काम करता है। और उसके अलावा बीच में हमारे को रेड कलर की यहाँ पे जॉयस्टिक मिल जाती है जिससे हम अपना कर्सर भी मूव कर सकते हैं एंड अगर Trackpad के बीच वाले क्लिक को होल्ड करके रखोगे तो आप स्क्रॉलिंग भी कर पाओगे। और भाई ये जो जॉयस्टिक है ना बहुत प्रिसाइजली काम करती है, जितना मूव करते हैं ना वैसी चलेगी और है जरा सी मूव मतलब होती नहीं है, पर आपको अपने प्रेशर से पता लग जाएगा कि मुझे कितना मूव करना है, कैसे करना है। अगर आपका Trackpad सेट किया आपने जॉयस्टिक चलानी शुरू करी ना भाई, ये बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस देती है। और वहीं पर आता है हमारा Trackpad, Trackpad fully clickable है अपने आप में भी और चलने में बढ़िया स्मूथ वगैरह है, मल्टी जेस्चर को सपोर्ट करता है। और Trackpad में ऊपर की तरफ भी दो क्लिक्स है, तो बेसिकली अगर आप जॉयस्टिक यूज करोगे तो ऊपर के दो क्लिक्स यूज कर सकते हो, वरना Trackpad में नॉर्मली जो क्लिक्स होता है वैसे यूज कर सकते हो। ये बेसिकली वर्किंग प्रोफेशनल्स को टारगेट करते हुए ही बनाया गया है, जो एक काफी बड़ा हाईलाइट है ThinkPad series का। एंड यस, एक चीज मेरे को फील हुई, इसका एफएन ना लेफ्ट साइड में है और सीटीआरएल राइट साइड में है, तो जैसे control A, control S, control C हमारे को आदत होती है ना काम करते हुए, तो बार बार एफएन दब जाता है। लेकिन फिर मैंने इसका वेंटेज सॉफ्टवेयर चेक करा, हम एफएन और सीटीआरएल को स्वैप कर सकते हैं, तो आराम से एफएन वाली की कोई आप एफएन प्लस ए या सी या वी करोगे तो वो सीटीआरएल के साथ ही काम करता है, जो कि बहुत सही चीज है। और इसके Lenovo commercial Vantage में Keyboard के बाकी सारे ऑप्शन हैं, आप देख सकते हो। और यहाँ पे चाहे आपको स्पेशल फंक्शन यूज करने हैं या एफएन की यूज करनी है वो आप स्वैप कर सकते हो। Keyboard की बैकलिट आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। यस, ये सिंगल कलर बैकलिट वाला Keyboard है, कुछ इतनी लाइट हमारे को मिलती है, अंधेरे में आप आराम से काम वाम कर सकते हो। और VoIP hot keys वगैरह है for Microsoft Teams and everything, function and CTRL वाला हो गया। और F12 की हमारी यूजर डिफाइन वाली है, जिसके अंदर आप कोई भी अपना एक्शन सेट कर सकते हो। F4 की को भी आप कस्टमाइज कर सकते हो। एंड नीचे टच पैड और Trackpad के कंट्रोल्स हैं, जो क्लिक करने पे बेसिकली विंडोज वाले कंट्रोल्स ही खुल जाते हैं। और Ports के मामले में भी Laptop भाई तगड़ा है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में हमारे को एक RJ45 LAN port मिल जाएगा, एक यहाँ पे USB 4 type C port मिलता है, जो हमारा 40 जीबीपीएस वाला पोर्ट है, PD 3.0 को सपोर्ट करता है, DP 1.4A को सपोर्ट करता है, यानी कि Display आउटपुट आप ले पाओगे, 100 वॉट तक की PD ये सपोर्ट करेगा। और एक और टाइप सी पोर्ट है जो 3.2 Gen 2 वाला है, ये भी फास्ट स्पीड डेटा ट्रांसफर को सपोर्ट करता है, DP 1.4 को सपोर्ट करता है, PD भी ये सपोर्ट करता है 100 वॉट की, यहाँ पे भी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा एक HDMI का पोर्ट हो गया 2.1, यहाँ पे भी आप Display आउटपुट ले सकते हो। USB 3.2 Gen 1 type A port मिल जाएगा, जो पावर ऑफ चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। Laptop अगर आपका ऑफ है ना, उससे आपको फोन चार्ज करना हो, TWS charge करना हो, कुछ भी हो, तो उस Laptop से आप कर पाओगे। और एक हमारे को यहाँ पे हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाता है, और राइट साइड में केंसिंगटन लॉक और एक USB 3.2 Gen 1 type A port. और यहाँ पे नीचे आप देख रहे हो कार्ड टाइप का स्लॉट बना हुआ है, ये बेसिकली स्मार्ट कार्ड का स्लॉट होता है, हमारे वाले डिवाइस में नहीं है, ये ऑप्शनल होता है, जब कस्टमाइज करवाते हैं ना इनकी वेबसाइट से तो वहां पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। ये ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह में काम आता है, आपका अपना स्पेशल कार्ड होता है, उसको आप लगाओ लॉग इन वगैरह करने के लिए, और भी बहुत सारी चीजें होती होंगी, तो वो अगर आप में से कोई है तो बताना कमेंट करके। एंड इसमें पीछे की तरफ हमारे को सिम का स्लॉट मिल जाता है, जो कि ऑप्शनल है, अगर एक कंपनी लेना चाहती है तो वो ये ले सकती है। मान लो कोई एम्प्लॉय है, बहुत ज्यादा ट्रैवल करता है, उसको रोमिंग वाला सिम दे रखा है या फिर इंटरनेशनल सिम दे रखा है, तो वो कहीं भी जाता है, उसका इंटरनेट बंद नहीं होना चाहिए, वाईफाई हो या ना हो, काम में दिक्कत नहीं आनी चाहिए, वहां पे ये चीजें काम आती है। तो वर्किंग प्रोफेशनल को मद्देनजर रखते हैं, बस सब कुछ मिलेगा Laptop में। <laughs> एंड यस, Display इंटरेस्टिंग है भाई Laptop की। मेरे को लगा था बिजनेस Laptop है तो Display ऐसी वैसी होगी, बट नहीं। यहाँ पे सिक्सटीन रेशियो टेन वाली Display है, यानी कि इसका जो रेजोल्यूशन है वो ट्वेल्व हंड्रेड पी है, सिक्सटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ ही आती है। वैसे नाइनटी हर्ट्ज अगर हो जाए तो ज्यादा बढ़िया है, क्योंकि बेसिक टास्क में भी एक स्मूथनेस तो देखो चाहिए हमारे को, मतलब ये मेरा पर्सनल मानना है, आपका क्या मानना है आप कमेंट करके बताना। उसके अलावा एंटी ग्लेयर वाला पैनल है, और यहाँ पे बेजल आप देख सकते हो, टॉप पे थोड़ा मतलब वाइड बेजल मिलता है हमारे को, क्योंकि इसके अंदर हमारे को कैमरा और यहाँ पे फेस अनलॉक भी मिलता है, इसके बारे में आगे बात करता हूँ। और बॉटम में चिन कुछ ऐसा है। ओवरऑल Display का मतलब व्यूइंग एक्सपीरियंस ऐसा कोई दिक्कत नहीं आती। और हाँ, कलर गैमेट के मामले में बढ़िया है। जो हमारे पास वेरिएंट आया ना, इसके अंदर 99% एस आरजीबी निकल गई, 76% Adobe RGB, 77% P3 and 71% NTSC, and peak brightness 465 nits की निकल गया। एंड Display अच्छी खासी ब्राइट है। इंडोर यूज करते हो कोई दिक्कत नहीं है, इवन अगर आप आउटडोर थोड़ी बहुत लाइटिंग कंडीशन में भी यूज करोगे तो Display काफी हद तक यूजेबल रहती है। और Display के एक्सपीरियंस की सीधी सी बात करें, अगर आपको ऑफिस वाले काम करने में कोई दिक्कत नहीं है, इवन कंटेंट देखना है तो भी आपको इसके Display पर स्वाद आ जाएगा। एंड अगर थोड़ी बहुत क्रिएटिव टास्क करते हो, फोटोशॉप चलाते हो, वीडियो में कलर ग्रेडिंग एडिटिंग करते हो, वहां पे भी Display डिसअपॉइंट नहीं करेगी, क्योंकि कलर एक्यूरेट Display है। और हाँ, Display में डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस है, चाहे आप 45% एनटीएससी वाला चूज कर लो, 100% एसआरजीबी वाला चूज कर लो, या 100% DCI-P3 वाला चूज कर लो। ब्राइटनेस के अंदर भी डिफरेंसेस है, तो वो डिफरेंट ऑप्शन आपको मिलेंगे वेबसाइट पे, तो आपकी जैसी यूसेज आप वैसे सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने इसके हिसाब से बता दिया जो मेरे पास है। और ये इस Laptop का Webcam टेस्ट है, Mic भी Laptop का यूज हो रहा है। एंड यस, Webcam की क्वालिटी बढ़िया है, क्योंकि ये टेन एटी पी वाला Webcam है और एक्सपोजर कंट्रोल भी अच्छा है, कोई ऐसा यहाँ पे कुछ चिट्टापन नहीं हो रहा है। बाकी क्वालिटी आपको कैसे लगी मेरे को कमेंट करके बताओ। एंड यस, Webcam के साथ हमारे को आईआर सेंसर भी मिलता है, जो हमारा फेस अनलॉक में काम आता है एंड अच्छा खासा फास्ट है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी हो गया और आईआर सेंसर भी हो गया, तो यहाँ पे फुल एकदम लॉग इन में कोई दिक्कत ही नहीं। और इसके लेनोवो कमर्शियल वांटेज के अंदर माइक्रोफोन के ऑप्शन भी मिलता है, इसके अंदर आप माइक्रोफोन के इफेक्ट चेंज कर सकते हो, डॉल्बी वॉइस का ऑप्शन मिलता है, collaboration mode, privacy mode, different user के हिसाब से डिफरेंट टारगेट करता है। और डॉल्बी ऑडियो के मोड भी है, जिसके अंदर आप डायनामिक मूवी म्यूजिक कर सकते हो अपने कंटेंट के हिसाब से। और Speaker की बात चल रही है, Speaker भी सुन लेते हैं।
यहाँ पे दो दो वॉट के दो Speaker मिलते हैं बट डाउन फायरिंग वाले नहीं है। यहाँ पे Speaker ऊपर की तरफ हमारे को मिलता है एंड उसकी वजह से जो आवाज है ना वो डायरेक्टली कानों तक पड़ती है, कुछ ऐसे दबा हुआ महसूस नहीं होता। एंड Speaker की क्वालिटी में आऊंगा अब आप एवरेज कह सकते हैं, ज्यादा बहुत लाउड भी नहीं है, ज्यादा ऐसे खत्म भी नहीं है, बट एक बिजनेस Laptop के हिसाब से मैं कहूंगा Speaker अच्छे हैं। एंड यस, इसके अंदर Battery के दो ऑप्शन मिलते हैं, एक thirty nine point three watt hour और एक fifty two point five watt hour. हमारे पास fifty two point five watt hour वाला वेरिएंट है एंड Battery बैकअप सही में बहुत तगड़ा है, फाइव टू सिक्स आवर्स का Battery बैकअप मिल जाता है अगर आप प्रॉपरली यूज करो, लाइक इंटरनेट ब्राउजिंग, कोई ऑफिस वाला काम, ब्राइटनेस सिक्सटी सेवेंटी परसेंट के आसपास और Keyboard बैकलाइट चलो ऑफ भी कर दी तो फाइव टू सिक्स आवर्स कहीं नहीं जाते। तो आप थर्टी नाइन वॉट आवर वाले से भी उम्मीद लगा सकते हो फोर टू फाइव आवर्स का वहां से Battery बैकअप निकल जाएगा, depending upon your usage. Battery backup एक बहुत ही सब्जेक्टिव टास्क है क्योंकि एंड यूजर पर डिपेंड करता है वो क्या टास्क कर रहा है, कितने टाइम के लिए कर रहा है, किस तरीके से कर रहा है, क्या ब्राइटनेस है, क्या कुछ है, तो आप अंदाजा लगा सकते हो Battery बैकअप का, जैसे मैंने आपको बताया। और यहाँ पे पावर से रिलेटेड ऑप्शन भी मिल जाते हैं कमर्शियल वांटेज के अंदर, जैसे हमारा पावर स्मार्ट सेटिंग हो गया, जिसके अंदर हमारे को डिफरेंट डिफरेंट मोड मिलते हैं, बेस्ट परफॉर्मेंस, बैलेंस वगैरह, ये चार्जिंग पे लगा के ऑन हो जाते हैं। एंड यहाँ पे स्टैंड बाय सेटिंग है, Battery चार्ज थ्रेशोल्ड हो गया, Battery गॉज सेटिंग हो गया, उसके अलावा एयरप्लेन मोड, ऑलवेज ऑन वाला जो यूएसबी बता रहा था उसको टर्न ऑन ऑफ कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग customization करनी हो, बहुत कुछ एडवांटेज वगैरह में जब आप अगर लोगे तो देख लेना, वैसे मैंने काफी कुछ बता दिया है। तो भाई ये था इसका पूरा review Lenovo ThinkPad T14 Gen 4 जो हमारा AMD Ryzen Pro series processor के साथ आता है। एंड ये Laptop जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ वर्किंग प्रोफेशनल्स या कॉर्पोरेट्स को टारगेट करते हैं, जहां पे बल्क ऑर्डर्स दिए जाते हैं, या अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, आपको अपने लिए Laptop चाहिए, ये आपके लिए काफी यूजफुल रहने वाले है, क्योंकि फीचर्स मैंने आपको सारे बताए, प्लस प्रोटेक्शन, भाई जिंदगी में प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है, वो सारी आपको इसके अंदर मिलेगी। और जो Ryzen AI के फीचर्स हमारे को इसके अंदर मिलते हैं वो भी आपको मैं सारे वीडियो में बता चुका हूँ, जो कि बहुत हेल्पफुल है बिजनेस वालों के लिए और वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए। आपको कैसा लगा Laptop मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। एंड कुछ ऐसे ही बिजनेस Laptop चाहते हो कि हम और भी रिव्यू करें तो भैया सजेशन दे सकते हो, हम कोशिश करेंगे पूरी पूरी। बाकी पसंद आई वीडियो लाइक मारो, पहली बार सब्सक्राइब मारो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।